HELLO STUDENTS, last वाला पार्ट आपने देख लिया होगा, नेक्स्ट वाले पार्ट पर आ चुके हैं हम क्वेश्चन नंबर 3 के सेवेंथ और एट्थ वाले पार्ट को, ठीक है। तो प्लीज में जाके चेकआउट करना, इससे लास्ट वाले भी क्लियर करा रखे हैं हमने। सेवेंथ वाला पार्ट देखेंगे हम सबसे पहले। ए का वैल्यू 8 है, ओके, ए एन का वैल्यू 62 है, एस एन का वैल्यू 210 है, एन और डी का वैल्यू फाइंड आउट करना है। ओके, तो सबसे पहले ए एन का फॉर्मूला लगा लेते हैं, या फिर ए एन और ए एन, ए है तो एस एन का लगा लो डायरेक्टली। कौन सा वाला फॉर्मूला, ये वाला, देखना आप, ध्यान देना, ए प्लस ए एन वाला है ना। एस एन की वैल्यू 210 है, गिवन है, पुट कर दो। एन की वैल्यू पता नहीं है सर, ए का वैल्यू 8 गिवन है और ए एन का वैल्यू 62 गिवन है। ओके, तो 210 equals to N by two into eight और 62 को ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, ये 70 हो जाएगा, 2 से कट करेंगे तो 35 हो जाएगा, 35 को नीचे भेजो, 210 अपॉन 35 एन के लिए आ गया। बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। इसको कट करो, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और एट थर्टी और फाइव सिक्स ज़ा, तो एन का वैल्यू कितना आ गया सर, 6 आ गया। लो एक कम तो हो गया आपका, ठीक है। अब डी भी निकालना है आपको, तो डी निकालने के लिए तो मैं ए एन का फॉर्मूला ले लेता हूँ directly, A plus N minus one into D. तो ए एन का वैल्यू वैसे 62 है मेरे पास, ए का वैल्यू मेरे पास 8 है, एन का वैल्यू 6 माइनस 1 है और डी निकल जाएगा इससे। 62 equals to eight plus five D हुआ, पहले 8 को यहाँ भेजो, 62 minus eight equals to five D. 62 में से 8 जाएगा तो पहले 2 जाएगा तो 60, 60 में से फिर 6 जाएगा तो 54 इक्वल्स टू फाइव डी। बताओ सही है क्या? हाँ सर ये तो समझ में आ गया, 54 और 8 4 12 1 2 6, तो ये हो गया 54 डिवाइड बाय 5 हो गया डी। अब डी का वैल्यू इसके आगे सॉल्व होगा क्या बताओ? नहीं हो पाएगा सर, आ, ये इतना हो जाएगा। क्लियर है? तो ये हमने एन और डी दोनों वैल्यू निकाल दी है सेवेंथ वाले केस के लिए। नेक्स्ट वाला पार्ट देखते हैं एक मिनट। नेक्स्ट वाला पार्ट आ गया है आपका यहाँ पे सेवेंथ, एट्थ। ओके, तो एट्थ वाला पार्ट देखो आप क्या कह रहा है। एट्थ वाले पार्ट में आपको यहाँ पे ए एन का वैल्यू 4 गिवन है, डी का वैल्यू 2 गिवन है, एस एन का वैल्यू माइनस फोर्टीन गिवन है, और यहाँ पर भी एन और ए फाइंड आउट करने हैं। तो सबसे पहले किसका फॉर्मूला लगाएं, किसका फॉर्मूला लगाएं, एस एन का ही लगा दे, नहीं नहीं एस एन का नहीं, पहले ए एन का लगाना पड़ेगा ना। A N equals to A minus one into D. देखो ए एन का वैल्यू 4 है, ए का वैल्यू गिवन नहीं है, एन का वैल्यू भी गिवन नहीं है और डी का वैल्यू 2 है। 4 equals to A plus two N minus two, इधर भेजो उसको, 4 plus two equals to A plus two N, यानी 6 equals to A plus two N. ये मेरी फर्स्ट इक्वेशन हो गई है ना। सेकंड देखो, एस एन का फॉर्मूला क्या है मेरे पास सर, एन बाय टू है, ए प्लस ए एन, ये वाला लगा देता हूँ, ठीक है सर। एस एन की वैल्यू माइनस फोर्टीन है, ओके, एन का वैल्यू पता नहीं है, ए का वैल्यू पता नहीं है, लेकिन ए एन का वैल्यू पता है मुझे 4 है। आया समझ में? हाँ सर आ गया। 2 को यहाँ भेजो, Twenty eight equals to n a plus four. अब आप थोड़ा सा गौर करेंगे तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से ए का वैल्यू यहाँ पुट कर देता हूँ। क्या करता हूँ, six minus two n equals to a, इसको मेरा फर्स्ट इक्वेशन मान लेता हूँ, ए का वैल्यू है ना, और ये मेरा सेकंड इक्वेशन मान लेता हूँ। आया कुछ समझ में? हाँ सर। अब मैं करता हूँ put equation one in second, put करो minus twenty eight equals to n, a का वैल्यू पुट करना है यहाँ सिक्स माइनस टू एन, केवल इस ए की जगह ये आ जाएगा six minus two n, plus का four as it is, minus twenty eight equals to, पहले सॉल्व कर लो उसको फिर कर लेना मल्टीप्लाई, सिक्स और फोर कितना हो गया टेन माइनस टू एन। अब क्या करें सर, अब क्या करें, टू कॉमन ले लो, इसमें से टू निकाला तो फाइव बचा, इसमें से टू निकाला तो एन बचा। क्या करें, इस टू से ट्वेंटी एट कट जाएगा, माइनस का फोर्टीन आ जाएगा वापस से। अब देखो कहाँ तक पहुंचे हम, माइनस का फोर्टीन आ गया यहाँ, तो ये कैसे काटते समझ में आता नहीं, टू को नीचे भेज दिया करो, टू से भी डिवाइड कर दिया करो ऐसे। ये एन यहाँ पे सिंगल बच गया है, फाइव माइनस एन बच गया है, minus fourteen equals to five n minus n square, दोनों को उठा के इधर लाओ, एन स्क्वायर इधर आएगा तो पॉजिटिव, फाइव एन आएगा तो नेगेटिव, और माइनस फोर्टीन यही है पहले से। अब आपके सामने एक इक्वेशन है, आपको बीच में ऐसी डी लिखनी जिसको मल्टीप्लाई करने पर माइनस फोर्टीन एन स्क्वायर और एडिशन सब्सट्रैक्शन करने पर माइनस फाइव एन आए। तो कौन सी वैल्यू रखूं, देखो माइनस एन स्क्वायर हो गया, ये तो पॉजिटिव का था ना, हाँ ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव है, टू सेवन से फोर्टीन होता है, हाँ सर, तो माइनस का सेवन एन और प्लस का टू एन, मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का फोर्टीन स्क्वायर हो जाएगा, और एडिशन सब्सट्रैक्शन करोगे तो plus minus minus seven n में से टू एन गया तो माइनस फाइव एन, इसमें से कॉमन लेंगे आप तो एन निकलेगा और इधर से एन माइनस सेवन, इधर से एन माइनस सेवन हुआ, क्या रखूँ बाहर टू रखूँ, टू से किया तो टू एन, टू से सेवन किया तो फोर्टीन, एन माइनस सेवन बन गया एक पेयर और एक एन प्लस टू बन गया, तो दोनों को इक्वल करेंगे, n minus seven equals to zero तो एन की वैल्यू सेवन आई, और n plus two equals to zero करेंगे तो एन की वैल्यू माइनस टू आई। लेकिन हमें कौन सी चूज करनी है, positive value, so we choose positive value, so n का वैल्यू कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। अब इस n के वैल्यू को कहाँ पुट करना है आपको, इक्वेशन वन में, n equals to seven put in equation one, one equation देखो सिक्स माइनस टू ये वाला, n की जगह क्या पुट कर दिया, seven equals to a, six minus two seven ज़ा फोर्टीन इक्वल्स टू ए, ये एट्थ वाला पार्ट कर रहे हैं ना, हाँ फोर्टीन में सिक्स गया तो माइनस का एट इक्वल्स टू ए, बताओ क्या नहीं आया, ए का वैल्यू आ गया माइनस एट, एन का वैल्यू आ गया सेवन, और इसी के साथ सेवेंथ और एट दो पार्ट और कंप्लीट हो गए क्वेश्चन नंबर थ्री के। क्लियर है? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।